दिल कुछ भी कहने की कोशिश नहीं कर रहा है।
Heart is not trying to say anything, it is just trying to make sure every part of the body gets the nourishment of blood.
वो बस यही सुनिश्चित करने की कोशिश कर रहा है कि शरीर के हर हिस्से तक खून पहुँचे। यह आपका दिमाग है जो अलग अलग भाषाएँ बोल रहा है।
It's your brain different things. So before you invest this life into something,
तो इससे पहले कि आप इस जीवन का किसी चीज़ में निवेश करें, आपको यह ज़रूर देखना चाहिए कि अगर मैं आज इसमें अपना जीवन लगाऊँ तो क्या 25 साल बाद भी ये मेरे लिए उतना ही महत्वपूर्ण होगा?
whether today if I invest my life into this, twenty-five years, will it still mean a lot to me?
क्या 50 साल बाद भी ये मेरे लिए उतना ही महत्वपूर्ण होगा?
After fifty years, will it still mean a lot to me?
मेरे जीवन के अंत में अगर मैं मुड़कर देखूँ तो क्या मुझे इस पर गर्व होगा या मुझे इस पर शर्म आएगी जो मैं अभी कर रहा हूँ?
At the end of my life, if I turn back and I look, will I be proud of this or will I be ashamed of what I'm doing right now?
दिल से बस दो आवाज़ें आती हैं लबडब। जब तक कि यहाँ की लड़कियाँ उसे डिस्टर्ब ना कर रही हों और वो थोड़ा क्रेजी ना हो रहा हो, वरना ये बस दो आवाज़ें करता है। बाकी की सारी आवाज़ें आपके दिमाग से आती हैं। ये विचार कि कुछ चीज़ें दिल से आती हैं और कुछ दिमाग से, ये बस एक उपमा है, लेकिन दुर्भाग्य से कई लोग इसके शाब्दिक अर्थ को सच मानते हैं। एक समय था जब दुनिया के कई हिस्सों में, खासकर अरब में, अरब की चिकित्सा पद्धति का यह मानना था कि लिवर खून को पंप करता है। आपने शायद उर्दू कहावतें सुनी होंगी कलेजे के बारे में, क्या आपने सुनी है? क्योंकि उनका मानना था कि लिवर खून को पंप करता है, क्योंकि लिवर दिल से कहीं ज़्यादा जटिल अंग है। दिल बस एक सरल पंप है। तो इसे अन्य जिम्मेदारियाँ मत दीजिए, सिवाय लगातार खून पंप करने के और आपको ज़िंदा रखने के, जब तक कि कोई इसे तोड़ ना दे। तो इंजीनियरिंग के आखिरी साल की बात करें तो मैं चाहता हूँ कि आप ये भाषा बदलें, क्योंकि ऐसा हुआ। क्या मैं आपको एक जोक सुना सकता हूँ? आप इस बारे में काफ़ी सीरियस हैं, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। ऐसा हुआ, एक बहुत ही मशहूर वैज्ञानिक एक दावत में गए और और उन्होंने बहुत अच्छे कपड़े नहीं पहने थे, वो बहुत साधारण लग रहे थे। तो जो महिला उनके पास बैठी थी, उन्होंने उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि वो नहीं जानती थी कि ये कौन है। लेकिन कुछ समय बाद बस विनम्र होकर कुछ बात करने के लिए वो बोली, क्या मैं जान सकती हूँ आप क्या करते हैं? वो बोले, मैं विज्ञान पढ़ रहा हूँ। वो बोली, अरे वो तो मैंने दसवीं कक्षा में ही पढ़ ली थी।
तो ये सच नहीं है। आप इंजीनियरिंग के आखिरी साल में नहीं हैं, शायद इस कोर्स का आखिरी साल है, लेकिन इंजीनियरिंग का नहीं, क्योंकि अगर आप अपने पूरे जीवन भी इंजीनियरिंग सीखें और जब आप मर रहे होंगे सौ साल बाद, ठीक है, मैं उसे कम नहीं सौ साल कर रहा हूँ, सौ साल बाद जब आप मर रहे होंगे तो आप जानेंगे कि अगर आप लगातार सीखते रहे हैं तो भी आप इंजीनियरिंग के बारे में बहुत कम जानते हैं। उस कम जानकारी से भी बहुत सी चीजें होती हैं, ये एक अलग बात है। तो इंजीनियरिंग के आखिरी साल में मत रहिए। मैं जानता हूँ कि हो सकता है कोर्स खत्म होने वाला हो, लेकिन इंजीनियरिंग का आखिरी साल नहीं है, ठीक है? तो इंजीनियरिंग मूल रूप से इंजीनियरिंग का मतलब है चीजों को वैसा बनाना जैसा हम चाहते हैं। हाँ, जब हम कहते हैं कि ये इमारत अच्छे से बनाई गई है, हालाँकि मैं ये नहीं कह रहा, अगर हम ये कहें कि ये इमारत अच्छे से बनाई गई है या कोई वाहन अच्छे से बनाया गया है, तो इसका मतलब ये है कि ये वैसा ही काम कर रहा है जैसा हम चाहते हैं। हाँ, इस धरती पर इंजीनियरिंग के कई नमूनों में से इंजीनियरिंग के कई नमूने हैं। पेड़ एक जबरदस्त इंजीनियरिंग है, पहाड़ भी एक जबरदस्त इंजीनियरिंग है, क्योंकि ये लाखों सालों से खड़ा है। इसका मतलब है कि ये अच्छी इंजीनियरिंग होगी, है ना? हाँ, कोई चीज जो लाखों सालों से खड़ी है तो वह जरूर ही अच्छे से इंजीनियर की गई होगी। इन सभी में से सबसे जटिल इंजीनियरिंग का नमूना हमारा सिस्टम है, है कि नहीं? हेलो, इंजीनियरिंग के सभी नमूनों में से यह सबसे ज्यादा जटिल है। अब जटिल इंजीनियरिंग होने की वजह से इस पर विशेष स्तर का ध्यान देना जरूरी है, वरना इसे आप समझ नहीं पाएँगे। अब इतना जबरदस्त और जटिल हाईटेक मशीन मिलने के बाद मैं आपसे पूछता हूँ, क्या आपने इस मशीन को इस्तेमाल करने के निर्देश पढ़े हैं? इतनी जबरदस्त इंजीनियरिंग से बनी मशीन बिना इस्तेमाल के निर्देश के कैसे हो सकती है? शायद वो आपके गले से लटकी किताब के रूप में ना आई हो जब आप पैदा हुए थे, लेकिन संकेत तो जरूर है, है ना, कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। हम्म, क्या यह सच है कि कोई इंसान जो एथलीट, जिम्नास्ट या वैसा कोई होता है, वो अपने शरीर का इस्तेमाल कई लोगों से बेहतर तरीके से करना सीखता है? हाँ, ये स्पष्ट है कि ऐसे लोग कम से कम शरीर की भौतिक इंजीनियरिंग के एक पहलू को चलाने के निर्देश, ऐसा लगता है कि वो भौतिक पहलुओं के निर्देश को पढ़ चुके हैं। क्या यह सच है कि कुछ लोग अपने दिमाग का दूसरों से बेहतर इस्तेमाल कर पाते हैं? तो शायद उन्होंने दिमाग को चलाने के निर्देश पढ़ लिए हैं।
तो अब बात है दिल के और दिमाग के निर्देशों की। देखिए, समय यह है कि ज़्यादातर लोगों में दिमाग के खिलाफ पूर्व धारणाएँ हैं। मुझसे हमेशा यह प्रश्न पूछा जाता है, सद्गुरु, मैं ध्यान करना चाहता हूँ लेकिन विचार आ रहे हैं। यह हर जगह पूछा जाता है। मैं उनसे पूछता हूँ, देखिए, मैं आपको ध्यान करवाऊँगा और हम लिवर और किडनी और दिल और हर चीज़ को रोक देंगे, ठीक है? हम्म नहीं सद्गुरु। तो आप चाहते हैं कि ध्यान करते समय लिवर काम करे, आप चाहते हैं आपकी किडनी काम करे, स्प्लीन काम करे, दिल काम करे, लेकिन किसी वजह से आप चाहते हैं कि आपका दिमाग काम ना करे। ये बस इसलिए है कि दिमाग एक नया यंत्र है जो आपको विकसित होने की प्रक्रिया में मिला है। दिमाग का इतना विकास कुछ ही समय पहले हुआ है अन्य प्रणालियों के मुकाबले। अगर किसी भी स्तनधारी को काट कर देखें तो उन सभी में ये सभी हिस्से हैं, है ना? जो भी अंग आप में हैं उनमें भी हैं। अगर आप एक मेंढक को भी काटें, क्या आप बायोलॉजी डिपार्टमेंट से हैं? अगर आप मेंढक को भी काटें तो जो भी आप में है वो उसमें भी है, है ना? बात बस यही है, बड़ा फर्क सिर्फ दिमागी विकास का है जो हाल ही में हुआ है। हाल ही में होने की वजह से ज्यादातर लोग समझ नहीं पाए हैं कि इसे कैसे संभालें। तो इसे चलाने के निर्देश बहुत महत्वपूर्ण हैं। चलाने के निर्देश तब नहीं पढ़े जाते जब मशीन फेंकने का समय हो। आप उसे पहले कुछ दिनों के भीतर सीखते हैं, है ना? हेलो? अगर आप एक नया फोन खरीदते हैं तो आप उसे चलाने के तरीके पहले तीन दिनों में सीखना चाहेंगे या फिर तीन साल बाद जब आप उसे फेंकने वाले होंगे? पहले तीन दिनों में, है ना? तो ये जानना बहुत जरूरी है कि ये कैसे चलता है। ऐसा कभी नहीं हुआ कि दिल ने कोई विचार या उद्देश्य पैदा किया हो। हाँ, जब आपने किसी युवा लड़की को देखा तो दिल ज्यादा धड़कने लगता है। इसका मतलब यह नहीं है कि वो कुछ कह रहा है, वो बस बाकी की उत्तेजनाओं से हुई कमी को मैनेज कर रहा है। दिल कुछ भी कहने की कोशिश नहीं कर रहा, वो बस कमी पूरी कर रहा है। आपको ज्यादा खून चाहिए तो वो थोड़ी तेजी से पंप कर रहा है। ऐसा तब भी होगा जब आप सीढ़ियाँ चढ़ते हैं। हाँ, जैसे प्रेम में होने पर साँसें फूलती हैं, वैसे ही सीढ़ियाँ चढ़ने पर भी फूलती हैं। हाँ या ना? डर लगने पर भी कई लोगों के साथ ऐसा होता है। तो दिल कुछ भी कहने की कोशिश नहीं कर रहा, वो बस यही निश्चित करने की कोशिश कर रहा है कि शरीर के हर हिस्से तक खून पहुँचे। तो ये आपका दिमाग है जो अलग-अलग भाषाएँ बोल रहा है। आपकी मातृभाषा क्या है? आपकी मातृभाषा क्या है?
Assamese.
तो जब आप दो तीन भाषाएँ जानते हैं तो कभी कभी वो कंफ्यूज हो जाता है। कभी वो अंग्रेज़ी में बोलता है, कभी असमीज में, कभी किसी और भाषा में। तो आपको लगता है कि अलग अलग लोग बोल रहे हैं, दिल बोल रहा है, दिमाग बोल रहा है, नहीं। विचार होते हैं और भावनाएँ होती हैं। लोग सोचते हैं कि ये दोनों चीज़ें अलग अलग बातें बोल रही हैं। वो अलग अलग बातें नहीं बोल रही। जैसे आपके विचार होते हैं, वैसे ही आप में भावनाएँ पैदा होती हैं कि नहीं? फ़िलहाल अगर आप सोचते हैं कि ये धरती की सबसे शानदार व्यक्ति हैं, अगर मैं बस ये सोचूं तो मेरी भावनाएँ उनके प्रति मधुर हो जाएँगी। अगर मैं सोचूं कि ये धरती की सबसे भयंकर औरत है तो मेरी भावनाओं में कड़वाहट आ जाएगी। हाँ या ना? मैं ये भयंकर है, ऐसा सोचकर मधुर भावनाएँ नहीं रख सकता। मैं ये शानदार है, ऐसा सोचकर कड़वी भावनाएँ नहीं रख सकता, है कि नहीं? लेकिन आज मैंने सोचा कि ये सबसे शानदार व्यक्ति है और मुझसे मधुरता निकल रही थी, पर अचानक उन्होंने कल कुछ ऐसा किया जो मुझे पसंद नहीं है। मैंने सोचा ये भयंकर है। विचारों में तेज़ी होती है, वो बहुत जल्दी दिशा बदलते हैं। भावनाएँ थोड़ी धीमी होती हैं, वो मुड़ने में समय लेती हैं। तो उस दौरान आप संघर्ष करते हैं। मानो दो अलग अलग आयामों की चीज़ें चल रही हों, क्योंकि विचार एक बात बोल रहा है, पर भावनाएँ अब भी मधुर हैं, क्योंकि भयंकर होने में समय लगता है। सभी संघर्ष करते हैं, लेकिन भावनाएँ कुछ समय बाद विचारों से मेल खाती हैं या नहीं? हेलो? आज आपने सोचा कि ये शानदार हैं और मधुरता बह रही थी। कल उन्होंने कुछ किया जो आपको नहीं पसंद, आपने सोचा कि ये भयंकर है। विचार स्पष्ट कह रहे हैं कि ये भयंकर है, लेकिन भावनाएँ संघर्ष कर रही हैं क्योंकि वो तेज़ी से मुड़ नहीं सकती, वो मुड़ने में समय लेती हैं। लेकिन एक हफ़्ते, दस दिन या दो महीने बाद ये इस पर निर्भर करता है कि आप कितने गहरे स्तर पर जुड़े हुए हैं। कुछ समय बाद भावनाएँ भी विचारों के बराबर आ जाती हैं। भावनाएँ भी कहती हैं, हाँ, वो भयंकर है तो उसके खिलाफ हो जाना चाहिए। तो ये दोनों अलग अलग भाषाएँ नहीं बोल रहे। एक तेज है और दूसरी की गति थोड़ी धीमी है। तो ऐसा लग सकता है कि वो अलग अलग भाषाएँ बोल रहे हैं। अगर सवाल ये हो कि आप करना क्या चाहते हैं तो आपको स्पष्ट तरीके से सोचना चाहिए। यह बहुत ज़रूरी है। स्पष्ट सोचने का मतलब है कि प्रश्न ये नहीं है कि मुझे ये कैसे मिलेगा, मुझे वो कैसे मिलेगा। क्या आपका जीवन आपके लिए कीमती है? मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ, आपका जीवन क्या ये आपके लिए कीमती है? तो इस जीवन का किसी चीज़ में निवेश करने से पहले आपको यह देखना चाहिए कि अगर मैं आज इसमें अपना जीवन लगाऊँ तो 25 सालों बाद भी क्या ये मेरे लिए उतना ही मायने रखेगा? 50 सालों बाद भी क्या ये मेरे लिए उतना ही मायने रखेगा? मेरे जीवन के अंत में अगर मैं मुड़कर देखूँ तो क्या मुझे इस पर गर्व होगा या मुझे इस पर शर्म आएगी जो भी मैं अभी कर रहा हूँ? इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि दूसरे लोग क्या कहते हैं, लेकिन आपको ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जिस पर आपको शर्म आए, है कि नहीं? हम्म? लोग बहुत सी चीज़ें कहते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। हर किसी की अपनी राय होती है, ये उनका काम है, लेकिन आपको कुछ ऐसा नहीं करना चाहिए जिस पर आपको शर्म आए, है कि नहीं?
तब आप अपने ही खिलाफ हो जाएँगे। कोई आपके खिलाफ हो जाए तो आप उन्हें छोड़कर कहीं और जा सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद के ही खिलाफ हो जाएँगे तो आपको हमेशा उसके साथ जीना पड़ेगा। तो आपको यही चीज देखनी है। किसी चीज से आपको पैसा मिलेगा, किसी चीज से आपको आराम मिलेगा, बात यह नहीं है। आप जो काम करने का फैसला लेते हैं, क्या उससे आपको जीवन मिलेगा? जीवन मिलने से मेरा मतलब है, क्या आप बस जीवन चलाने की कोशिश कर रहे हैं या आप इससे अपना जीवन बनाना चाहते हैं? यह महत्वपूर्ण है। जीवन चलाना कोई मुद्दा नहीं है। एक कीड़ा, एक पतंगा, एक पंछी और एक जानवर सभी अपना जीवन चला रहे हैं, है कि नहीं? ये उससे अपना जीवन भी बना रहे हैं, लेकिन अपना जीवन तो निश्चित रूप से चला रहे हैं। तो इतने बड़े दिमाग के होते हुए जीवन चलाना कोई मुद्दा नहीं है, भोजन पाना कोई मुद्दा नहीं है, जीवन चलाना कोई मुद्दा नहीं है। सिर्फ एक ही समस्या है कि आप किसी दूसरे की तरह जीना चाहते हैं। यह ना खत्म होने वाली समस्या है। मैं जीना चाहता हूं, यह कोई समस्या नहीं है। मैं आपकी तरह जीना चाहता हूं, यह एक समस्या है। तो यह जरूरी है। अगर आप अपने जीवन को कीमती मानते हैं तो आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आप इससे एक शानदार जीवन बनाते हैं। हम्म? जो भी काम उस दिशा में ले जाए आपको वही करना चाहिए। लेकिन जब आप आसपास के लोगों के दबाव में हैं, कोई कहता है मैं अमेरिका जा रहा हूं, कोई कहता है मैं सरकारी नौकरी करूँगा, कोई कहता है मैं ये करूँगा, तो एक चीज जो आप सभी को जीवन में बड़े निर्णय लेने से पहले करनी चाहिए कि साथियों, प्रोफेसरों, माता-पिता सभी के दबाव से दूर हो जाइए। बस तीन दिन से एक हफ्ते तक का समय अकेले बिताएँ और इस पर ध्यान दें कि आप वाकई में क्या करना चाहते हैं, दूसरे लोगों के दबाव की वजह से नहीं। ये जीवन क्या करना चाहता है वही कीजिए। इससे फर्क नहीं पड़ता कि दूसरे लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं।